नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज दिन भर जो चर्चा चली है आप लोगों ने भी उसके बारे में सुना होगा, यूट्यूब चैनल्स वगैरह पे, न्यूज़ वगैरह में भी आप लोगों ने देखा होगा। सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा जो हुई है उत्तर प्रदेश में, इससे संबंधित सबके मन में कई सारे सवाल हैं। मैं कोशिश करूंगा कि इस चार से पाँच मिनट के वीडियो में आपके उन सभी सवालों को, जो भी आप लोगों के सवाल हैं, जो भी अभ्यर्थियों के मन में सवाल चल रहे हैं, उन सारे सवालों के जवाब देने की मैं कोशिश करूंगा प्रूफ के साथ कि क्या-क्या चीज़ें घटी हैं अब तक और क्या-क्या आगे होने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले आप सबको पता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आया उत्तर प्रदेश में। कितने समय के बाद से एक तो ये रिजल्ट आया है, उसमें भी भ्रष्टाचार के कितने आरोप लग रहे हैं ये भी किसी से छुपा हुआ नहीं है। शिक्षा मित्रों को लेकर अलग से दिक्कतें आ रही हैं कि शिक्षा मित्र के लिए जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, एक तो वो बात आ गई। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि हाई कोर्ट की सिंगल बेंच ने यहाँ पे स्टे लगाया। सबसे पहले रिजल्ट आया, रिजल्ट के बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने काउंसिलिंग के डेट्स निकाल दिए। तीन जून से छह जून के बीच में काउंसिलिंग होना था, आप सबको पता है। काउंसिलिंग होने के पहले ही सिंगल बेंच जो है हाई कोर्ट का, हाई कोर्ट से डिसीजन आया, हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने इस पे स्टे लगा दिया। किस बात पे स्टे लगाया? तो स्टे लगाया इन लोगों ने काउंसिलिंग पे। दो तरह के मामले इस समय कोर्ट में चल रहे हैं, एक तो स्टे चल रहा है काउंसिलिंग का, दूसरा मामला जो चल रहा है वो चल रहा है आंसर की का। आंसर की में जो विवादित प्रश्न है उसके बारे में चल रहा है। अब विवादित प्रश्न भी अपने आप में कमाल के प्रश्न है, उसमें भी दिक्कतें क्या हैं वो भी मैं कोशिश करूंगा कि आगे डिस्कस करूंगा। अब देखिए क्या हुआ कि बारह जून यानी कि आज फैसला आया है हाई कोर्ट के डबल बेंच का। डबल बेंच सिंगल बेंच के बाद आता है, सिंगल बेंच का फैसला आया स्टे का, डबल बेंच का जब फैसला आया है तो इसने स्टे को हटा दिया है। स्टे को हटा दिया मतलब कि काउंसिलिंग क्या अब शुरू हो सकती है? सबसे पहले आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा। तो अब क्या-क्या चीजें हो सकता है? देखो, पहली चीज तो यह है कि जो विवादित प्रश्न है उन पे कॉमन नंबर दे दिया जाए, सबको समान अंक दे दिया जाए। समान अंक देने का मतलब क्या है भाई? तो जितने भी लोग हैं, जिन लोगों ने गलत भी किया है या जिन लोगों ने सही भी किया है, अब अपने अपने हिसाब से किसी ने सही किया किसी ने गलत किया, ये क्लियर तो है नहीं कि उसका आंसर क्या होगा। कई बार ऐसा हो रहा है, तो उससे क्या है, विवादित प्रश्नों पर समान अंक दे दिया जाए। दूसरी चीज, सुप्रीम कोर्ट में इस स्टे को लेकर अपील हो जाए कि फिर से स्टे लगा दी जाए काउंसिलिंग में, एक तो ये चीज हो सकती है। काउंसिलिंग उत्तर प्रदेश सरकार क्या शुरू कर सकती है? तो देखिए, इतनी, इतना आसान भी नहीं है कि काउंसिलिंग को तुरंत उत्तर प्रदेश सरकार शुरू कर दे, क्योंकि हो सकता है तुरंत ही सुप्रीम कोर्ट में ये अपील हो सकती है। नेक्स्ट, आंसर की पर जो मामला चल रहा है, आंसर की पर मामला चल रहा है, बारह जुलाई को रिपोर्ट सौंपेगा यूजीसी। यूजीसी आंसर की पर अपनी रिपोर्ट सौंपेगा कब? तो बारह जुलाई को सौंपेगा। फिर शिक्षा मित्र के कुछ सैंतीस हजार के आसपास कुछ जो पद हैं उनमें शिक्षा मित्रों को लेकर भी परेशानी चल रही है। ये कुल मिलाकर सारा सिनेरियो आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा इस वीडियो से कि क्या-क्या चीजें हुई हैं और क्या-क्या चीजें होने वाली हैं।
अब आंसर की पर जो सुनवाई है, क्या वो सिंगल बेंच में होगी या डबल बेंच में होगी? तो देखिए, आंसर की के मामले में सुनवाई होगी सिंगल बेंच में ही। क्यों होगी? क्योंकि डबल बेंच में सिर्फ और सिर्फ इस काउंसिलिंग के स्टे को लेकर अप्लाई किया गया था। अपील जो हुई है डबल बेंच में, वो आंसर की को लेकर नहीं हुआ है, वो हुआ है काउंसिलिंग में स्टे लगाने को लेकर। इसलिए आंसर की पर अभी भी मामला चलेगा, वो सिंगल बेंच में ही चलेगा। अगर कॉमन नंबर मिलेगा तो merit list बदलेगी, सीधी सी बात है। सबको अगर समान नंबर मिलेंगे तो सबके नंबर बढ़ेंगे। उसके बाद से हो सकता है कि कुछ इधर उधर हो और merit list जो है वो फिर से बनाई बनाई जाएगी, ये तो कंफर्म है ही। अब देखिए, तीन से छह जून काउंसिलिंग, उस पर स्टे लग गया। भ्रष्टाचार का आरोप, सबसे बड़ी बात जो है उत्तर प्रदेश की इस शिक्षक भर्ती परीक्षा में वो है भ्रष्टाचार का आरोप। भ्रष्टाचार का आरोप लगा है जो वो आप लोगों के सामने है, आप लोग अखबारों में पढ़ रहे होंगे, साथ ही साथ आप लोग न्यूज़ चैनल में भी देख रहे होंगे। तो हम उसकी भी चर्चा एक मिनट के लिए कर लेते हैं कि क्या क्या भ्रष्टाचार के मामले सामने इसमें आए हैं। तो देखिए, पहली बात तो यहाँ पे आपको पेपर की कटिंग दिख रही होगी। शिक्षक भर्ती में फर्जीवाड़ा कर पास हुए धर्मेंद्र का हाल, 150 में से 142 नंबर इनको मिले थे और ये राष्ट्रपति के बारे में भी नहीं जानते हैं। इनका शैक्षणिक रिकॉर्ड क्या है ये सब भी आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं इसको। ये मैं ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा कि मैं सारा न्यूज़ पढ़ के आपको सुनाऊं, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करना है, चार से पाँच मिनट में सारी बातें आपको मैं क्लियर करना चाहता हूँ। सहायक शिक्षक भर्ती के दो अन्य अभ्यर्थी गिरफ्तार, ये एक दूसरी न्यूज़ है। इसमें देखिए आठ और बारह लाख रुपए दिए गए थे माफिया को, ये भी लिखा हुआ है। डायरी में कुछ लोगों के नाम थे और उन लोगों से पूछताछ हो रही है। तो ये सारा का सारा भ्रष्टाचार का मामला एक तरफ सामने आ रहा है, दूसरी तरफ 12 जुलाई, अभी जुलाई में आंसर की पर रिपोर्ट अपनी यूजीसी सौंपेगी। इसलिए मुझे नहीं लगता है, पहला प्रश्न आपका कि क्या काउंसिलिंग शुरू होगी, तो मुझे नहीं लगता है कि काउंसिलिंग उत्तर प्रदेश सरकार इस बार जल्दीबाजी में शुरू कराएगी। अगर उत्तर प्रदेश सरकार काउंसिलिंग शुरू भी करवाती है तो वो मुझे नहीं लगता है कि सफल हो पाएगा। ऐसा होगा ही नहीं अभी, क्योंकि आंसर की पर अभी मामला चल ही रहा है। तो आंसर की पर जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है, जब तक सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट के डबल बेंच का, सॉरी सिंगल बेंच का अभी जो आंसर की वाला है बारह जुलाई को, वो जब तक क्लियर नहीं हो जाता है तब तक हम ये नहीं कह सकते हैं कि इस भर्ती प्रक्रिया में क्या-क्या होने वाला है। तो भर्ती प्रक्रिया में अभी एक लंबा समय मुझे दिख रहा है कि इतनी आसानी के साथ नहीं होगा। हालांकि आज एक स्टे तो हटा ही दिया गया, तो एटलीस्ट एक अच्छी पॉजिटिव खबर है उन लोगों के लिए जो चाहते हैं कि जो जिनको ये लग रहा है कि भ्रष्टाचार वगैरह नहीं हुआ है, ये सारी भर्ती प्रक्रिया वैसे ही चलनी चाहिए। नब्बे सत्तानवे नंबर पे जो बन रहा है, साठ पैंसठ पे मेरिट उसके हिसाब से। तो मुझे विश्वास है कि इस वीडियो के बाद आपके मन में जो सवाल थे, जो आप लोग पूछना चाहते थे, जो आप लोगों ने पूछे भी थे कई लोगों ने, वो सारी बातें क्लियर हो गई होंगी कि डबल बेंच क्या है, सिंगल बेंच क्या है, सुप्रीम कोर्ट में क्या मामला है, शिक्षा मित्र को लेकर क्या मामला है, भ्रष्टाचार के क्या आरोप हैं। ये सारी बातें मैंने इस छोटे से वीडियो में, चार पाँच मिनट के वीडियो में डील की है। मुझे विश्वास है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल से भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़ते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। Thank you so much.